हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है, वेलकम है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल्स में। कर्मचारियों, पेंशन और फैमिली पेंशन के लिए मैं चार से पाँच बड़ी खबरें या बोल सकते हैं इन्फॉर्मेशन या अपडेट लेकर आया हूँ, जिसको जानना आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें पहली बड़ी खबर है आपकी एडिशनल पेंशन को लेकर के। एडिशनल पेंशन में जो हाल में अस्सी वर्ष की उम्र अपनी पूरी की है, लेकिन उनके खातों में एडिशनल पेंशन जो 20 परसेंट है, सातवें वेतन आयोग के रिकमेंडेशन के हिसाब से वो नहीं आ रही है। तो मैं आपको बताऊँगा कैसे आएगी और क्या आपको उसमें प्रोसेस करनी है। साथ ही साथ दूसरी जो खबर है वो 18 मंथ्स के डीए एरियर्स को लेकर के है। जी हाँ दोस्तों, एक उस पर एक अच्छी खबर निकल कर आ रही है, वो मैं आपको बताऊँगा यहाँ पे। साथ ही साथ तीसरी बड़ी खबर है आपकी एट सीपीसी को लेकर के, यानी आठवें वेतन आयोग को लेकर के जल्द आपको एक खुशखबरी देखने को मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, जिसमें पेंशनर्स को काफ़ी ज़्यादा, साथ ही साथ कर्मचारियों को भी काफ़ी ज़्यादा फायदा देखने को मिल सकता है। क्या फिटमेंट फैक्टर हो गया और क्या इसमें सोशल मीडिया या प्रिंट मीडिया में बातें चल रही हैं या कब से लागू होगा, एक कब तक कमेटी बनेगी, उन सब पर यहाँ पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ बहुत सारे पेंशन ऐसे हैं जो डीएलसी यानी digital life life certificate submit नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उनके नाम में मिसमैच है या डेट ऑफ बर्थ मिसमैच है या उनका फिंगर काम नहीं कर रही है वहाँ पर। तो आप किस तरीके से आप अब लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट करेंगे, कहाँ आपको गैजेटेड ऑफिसर में साइन कराने हैं, कैसे फॉर्म डाउनलोड करना है, उस पर भी हम यहाँ पर थोड़ी बात करेंगे। तो पूरा डिटेल में देखिएगा, इसलिए इस वीडियो को बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इसके अलावा आप हमारे चैनल को, आपसे अपील करना चाहूँगा, चैनल को एक ज्वाइन, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। सब्सक्राइब करने के साथ ही आप बेल आइकन को यानी घंटे के निशान को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आ पाएगी और आप हमारे वीडियोस को इसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाएंगे। इसके अलावा आपसे एक, एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा हमारे चैनल के रिगार्डिंग। अगर आपको हम आपके पेंशन बेनिफिट से रिलेटेड कोई डाउट है, कोई समस्या या आपकी पेंशन या उसके बेनिफिट में कोई आपके टाइम तक नहीं पहुंचते हैं, तो आप हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मात्र उनतीस रुपये दे करके आप एक मंथ को ज्वाइन कर सकते हैं और आपको विद इन पंद्रह मिनट के अंदर आपको उसका जवाब दे दिया जाएगा, आपकी जो भी समस्या होगी इसको सॉल्व कर दिया जाएगा। लेकिन उसके लिए कंडीशन है कि पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और उसके राइट साइड में सब्सक्राइब के बाद राइट साइड में एक ज्वाइन बटन होगा, उस पर क्लिक करके वहाँ से आप उनतीस रुपये का पेमेंट करेंगे और उस आप जो भी आप सामने देख भी सकते हैं कैसे आपको ज्वाइन करना है। सब्सक्राइब करने के बाद आपको ज्वाइन बटन में क्लिक करना है। विद इन पंद्रह मिनट में आपकी जो भी समस्या होगी इसको सॉल्व कर दिया जाएगा। चलिए पहली बड़ी खबर की तरफ लेकर चलते हैं, जो आ रही है आपकी एडिशनल पेंशन यानी अतिरिक्त पेंशन में बढ़ोतरी को लेकर के। अभी एक पेंशन का, एक पेंशनर्स का मुझे कमेंट आया कि उनकी 80 वर्ष पूरी हो चुके हैं इसी नवंबर मंथ में, लेकिन तो उनकी क्या नवंबर मंथ की पेंशन में बढ़ोतरी होकर आएगी, तो उसके रिगार्डिंग क्या नियम है, ये क्वेश्चन आया है मेरे पास। तो मैं आपको बता दूं, ऐसे पेंशन आप सभी को पता है कि सातवें वेतन आयोग के रिकमेंडेशन के हिसाब से सभी पेंशनर्स को 80 वर्ष की उम्र पूरी होने के बाद 20% अतिरिक्त पेंशन या एडिशनल पेंशन देने का नियम है। तो जैसे ही पेंशन 80 वर्ष की पूरी होते हैं तो आपको अपने ऑफिस में या फिर ऑफिस अपने आप ही जो है कई बार रिकॉर्ड वगैरह ऑफिस में एचआर में आपको अपने आप ही वहाँ से एक लेटर आ जाता है और वहाँ से या फिर मैसेज आने स्टार्ट हो जाते हैं कि आपकी एडिशनल पेंशन अब आपकी बनेगी। लेकिन जो पेंशन अभी हाल में ही नवंबर मंथ पर रिटायरमेंट हुए, जैसे सपोज किसी के डेट ऑफ बर्थ पाँच नवंबर दस नवंबर थी तो उसकी नवंबर मंथ की जो पेंशन होगी वो आपको अब एट्टी वर्ष की की पूरी होने के बाद में आपको बीस परसेंट एडिशनल पेंशन आपको मिलेगी। लेकिन जो लोग नवंबर मंथ में रिटायरमेंट हुए थे या नवंबर मंथ में डेट ऑफ बर्थ थी उनको जो है अक्टूबर मंथ में नहीं मिलेगा, नवंबर मंथ में ही उनकी एट्टी वर्ष की जैसी उम्र पूरी होगी तो उनको नवंबर मंथ में ही उनको एडिशनल पेंशन का फ़ायदा मिलेगा। तो ये एक एडिशनल पेंशन को लेकर के नियम है। इसके अलावा आप जैसी आप हंड्रेड ईयर्स की एज पूरी करेंगे तो आपको पूरी पेंशन देने का प्रावधान सातवें वेतन आयोग के रिकमेंडेशन से किया गया है। तो एक पहली बड़ी खबर थी। अब बात करते हैं दूसरी बड़ी खबर की जो आ रही अठारह मंथ्स के डीए एरियर्स को लेकर के। बहुत सारे आपने न्यूज़ चैनल्स, इवन जो नेशनल न्यूज़ मीडिया उसमें यूट्यूब चैनल्स पर, प्रिंट मीडिया में भी कई बार आपने 18 मंथ्स के डीए और डीआर को एरियर्स को देने की बात कही है। बहुत सारे लोग बोल भी रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूँ गवर्नमेंट ने बिल्कुल क्लियरली फिर से एक बार क्लियर किया है कि 18 मंथ्स के डीए और डीआर का एरियर्स जो भी बातें चल रही हैं उनको फेक हैं, रूमर्स हैं, उनमें किसी भी तरह की कोई भी सच्चाई नहीं है। आपको 18 मंथ्स के डीए और डीआर का एरियर्स आपको नहीं दिया जाएगा, क्योंकि कोविड के टाइम पे जब चौंतीस हज़ार करोड़ के आसपास जो पैसा आपके एरिया से आया था वो कोविड में खर्च हो गया था, तो अब जो है वो पैसा सरकार वहाँ पर प्रोवाइड नहीं करा सकती है। लेकिन ये वैसे एरियर्स जो है अब आपको मिलना चाहिए, क्योंकि अब गवर्नमेंट की इकोनॉमी भी ठीक हुई है और वहाँ पर अब पैसा आपको मिलना चाहिए, क्योंकि यूनियंस भी सरकार से इसके रिगार्डिंग कई बार बातचीत कर चुकी हैं एटीन मंथ्स के डीआरस के रिगार्डिंग कि सरकार अगर एक साथ ये पैसा नहीं दे सकती है तो कम से कम चार से पाँच अलग अलग किस्त में प्रोवाइड कराए, लेकिन अठारह मंथ्स का एरियर्स उनको मिलना चाहिए। तो आपको भी क्या लगता है क्या वाकई में आपको अठारह मंथ्स का एरियर्स मिलना चाहिए? तो कमेंट में आप यस लिखिएगा। लेकिन आप आपको लगता है कि अठारह मंथ्स का एरियर आपको नहीं मिलना चाहिए, काफ़ी समय हो गया है, तो वो नो आप कमेंट में लिखिएगा। लेकिन मुझे, मुझे जहाँ तक लगता है मोस्टली पेंशनर्स ये चाहते हैं, इवन मैं भी ये चाहता हूँ कि पेंशनर्स को, कर्मचारियों को अठारह मंथ्स का डीआर का एरियर्स उनके खातों में जरूर मिलना चाहिए, चाहे वो भले अलग अलग इंस्टॉलमेंट में मिले, क्योंकि कोई पेंशनर्स का ये पैसा लाखों तक बनेगा। ऐसे में पेंशनर्स को थोड़ी सी वहाँ पर राहत मिलने की उम्मीद है। अब बात करते हैं एट सीपीसी को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, अभी खबरें बहुत ज़्यादा आ रही हैं आठवें वेतन आयोग को लेकर के। आपने देखा भी होगा नेशनल न्यूज़ मीडिया में भी अब ये खबरें आने लगी है कि आठवें वेतन आयोग अब गठन हो सकता है। तो मैं आपको बता दूँ, आठवें वेतन आयोग सबसे पहले आपको पता है कि एक जनवरी दो हज़ार छब्बीस से एक जनवरी दो हज़ार छब्बीस से लागू किया जा सकता है, पहली चीज़ ये सब आपको पता है। लेकिन बात करते हैं कि आठवें वेतन आयोग के रिगार्डिंग सबसे पहले एक कमेटी बनेगी, जैसे कि सेवन सीपीसी में हुआ था। आठवें वेतन आयोग में एक कमेटी, वो फिर इसके बाद वो कमेटी अपने रिकमेंडेशंस यानी जो भी जो भी अपने उनके अनुशंसा होगी वो सब उनको प्रोवाइड कराएगी गवर्नमेंट को। उसमें से जो अच्छे होंगे, इवन जो यूनियंस और पेंशनर्स होगी उनसे भी लिए जा सकते हैं कि सरकार कर्मचारियों से या पेंशनर्स यूनियन से ही पूछे कि आप बताइए कि क्या क्या आपके बेनिफिट में, आपके वेलफेयर में, नए पे कमीशन में ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो जब भी ये चीज़ें आएंगी जल्द से जल्द, लेकिन कमेटी हो सकता है बनाई जा सके, क्योंकि सेवन सीपीसी में भी एक साल पहले के या फिर एक साल पहले के आसपास ही इसमें कमेटी बना दी गई थी और उसके रिकमेंडेशन आने के बाद 2016 से इसको रिकमेंडेशन पास होने के बाद सेवन सीपीसी बना दिया गया। तो अब जैसे ही आपको पता है नवंबर दिसंबर मंथ स्टार्ट है, तो अब एक कमेटी बनाई जा सकती है और उस कमेटी के रिगार्डिंग जो है फिटमेंट फैक्टर मुझे जो लगता है 1.92 हो सकता है फिटमेंट फैक्टर, क्योंकि आपको पता है सेवन सीपीसी वो जो फिटमेंट फैक्टर था वो 2.57 गुना था और उसी के बेसिस पर फिर आपकी सैलरी और पेंशन, मिनिमम सैलरी अठारह हज़ार रुपये और मिनिमम पेंशन नौ हज़ार रुपये तय की गई थी। लेकिन इस बार जो फिटमेंट फैक्टर होगा वो इतना मुझे लगता नहीं होगा। इस बार फिटमेंट फैक्टर की जो बात की जा रही है वो 1.92 गुना हो सकता है और अगर आपका 1.92 गुना अगर आपका फिटमेंट फैक्टर होता है तो उसके बेसिस पर भी आपकी सैलरी जो मिनिमम सैलरी इस बार अठारह हज़ार रुपये है वो चौंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये तक भी पहुँच सकती है। तो वो भी एक अच्छा फिटमेंट फैक्टर है। लेकिन जो लोग बोल रहे हैं कि 2.86 फिटमेंट फैक्टर होगा या फिर 3.68 होगा, वो मुझे बहुत कम चांसेस हैं, क्योंकि इसके बेसिस पर सैलरी बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी। और इसके अलावा जो डीआर है, जैसे अभी तिरपन परसेंट है तो उस टाइम तक साठ या पैंसठ परसेंट तक, साठ बासठ या तिरसठ परसेंट तक ही डीआर पहुंचेगा, तो उसका काफ़ी ज़्यादा आपको सैलरी बनेगा, तो वो गवर्नमेंट को पे करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। तो मुझे लगता है जो फिटमेंट फैक्टर होगा वो 1.50 या 1.92 के आसपास ही होगा, इससे ज़्यादा फिटमेंट फैक्टर नहीं हो सकता है। तो जो भी इसमें अपडेट आएगा हम आपको बता दें। साथ ही साथ एक और बड़ी खबर है, आप जैसे बहुत सारे पेंशन ऐसे हैं जो डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट नहीं कर पा रहे हैं, तो क्यों उसके रीज़न है क्योंकि आधार में आपका नाम चेंज है, डेट ऑफ बर्थ चेंज है, या फिर डेट ऑफ बर्थ मिसमैच है आपके इस पर से, या आपके ऑफिस में जगह, ऑफिस में जगह है, तो आप एक काम करिए, आप manual life certificate submit download कर लीजिए फॉर्म और किसी भी गेस्टेड ऑफिसर से साइन करा के आप अपने ऑफिस में सबमिट कर सकते हैं। तो ये भी एक प्रोसेस है कि अगर डीएलसी जब आप सबमिट नहीं कर पाए तो आप वहाँ पर एमएलसी यानी कि मैनुअल लाइफ सर्टिफिकेट भी सबमिट कर सकते हैं। आप अगर चाहते हैं कैसे फॉर्म डाउनलोड वगैरह करना है तो मैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, आप कमेंट बॉक्स में यस लिख दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि आप एमएलसी भी कैसे सबमिट कर सकते हैं या डीएलसी कैसे घर बैठे सबमिट कर सकते हैं। ये वीडियो अच्छा हो तो लाइक करेगा, आपके कोई सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं उनतीस रुपये देकर। मिलते हैं आपको।